बशिप बंगाल की आसन सोल लोगसबा सीट पर हो रहे मतदान के दौरान नहिंसा भड़कोठी बीजेपी के उमिद्वार अगनी मित्र पॉल ने आरोप लगाया है कि टीमसी के लोगों ने हम पर हमला किया है वही जब टीमसी उमिद्वार शत्रुगन सिना ने कहा कि उन्हें नहीं पता कि अगनी मित्र पॉल की कार पर हमला हुआ है या नहीं तो इस पर जबाब देते वे पॉल ने कहा कि शत्रुगन सिना से कहो मुझे कॉल करने मैं उन्हें बताऊंगी कि यह हमला हुआ है या नहीं सुप्रीम कोट के पार्टीदार अरक्षन अंदोलन के द्वरान हुए दंगे और आगजिनी मामले में कॉंगरस निता हर्दिक पठेल की सजा पर रोग लगा दी गई है शीष अदालत ने का है कि आज का कर्दा की अपील पर फैसला आने तक इस मामले में कोई सजा नहीं होगी वही शीष अदालत ने हाई कोट को भी सला देते हुए का कि मामला सुप्रीम कोट में है इसलिए दोस सिद्धी होने तक आपको सजा पर रोक लगानी चाहिए समाजवादी पार्टी में बगावत के सुर्थ तेज हो चले है अभी तक अखलेश यादों से नराज चल रहे है चाचा शीवपाल सिंग्यादों ने मोर्चा खोल रखा था अब पार्टी से दूसरे नेता भी उसमें शामिल हो गए है समाजवादी पार्टी में बगावत के सुर्थ तेज हो गए है अभी तक अखलेश यादों से नराज चल रहे है चाचा शीवपाल सिंग्यादों ने मोर्चा खोल रखा था अब पार्टी के दूसरे नेता भी उसमें शामिल हो गए है इसमें सबसे बड़ा नाम आजम खा क जेल से बहार आए हमारे रास्टी अद्दज को हमारे कपड़ों से बद्बू आती है सभा विधायक के गिराये जाचुके पेटरॉल पम की नोसी भी इरद्द कर दी गई है टीम ने जाज कराने के बाद ये कारवाई की है बदादे की सीलिंग की जमीन पर पेटरॉल पम बनाने की जाज जारी है शेह जेल इसलाम पर नोसी के लिए कई तथ चिपाने का भी आर परिक्षा केंदरों पर होगी 30 मार्च को पेपर लीक होने के चलते अंगरेजी विशे की परिक्षा निरस्त कर दी गई थी परिक्षा निरस्त होने से परिक्षा केंद पर पहुँचे परिक्षारतियों को काफी मायूसी हुई थी इस्तानी प्रादिकारी निर्वाचन शेतर से विधान परशद की 36 सीटों के चुनाव में बीजेपी ने जबरदस जीत दर्ज की है बीजेपी की खाते में 36 में से 33 सीटे आई है भाजपा को विधान परशद में पूर बहुमत मिला है विधान परशद की 9 सीटों पर भाजपा की उमिद्वार पहले ही निर्विरोध निर्वाचित होश चुके है वही दूसरी और समाजवादी पाची चुनाव में मुकामले में ही नहीं दिखी सफा को एक भी सीट पर जीत नहीं मिली है मंगलवार को 27 सीटों पर नतीज़े आए जिनमें से 24 सीटों पर भारती ये जनता पार्टी ने जीता सीकी जबकि 3 सीटों पर निर्दली उमिद्वारों ने कबजा जमाया है उत्तर परतेश में भारी बहुमत के साथ दोबारा बीजेपी के सरकार बनाकर त्यार अस्टने वाले मुकमंत्री योगी आदितनाद ने सोंबार को राजपती रामनाद को वीन प्रदान मंत्री मोधी गिरह मंत्री शा से मुलाकात की उन्होंने इस दोरान पीम से राज के विकाल से जुड़े विमिन मुध्दों परबात की वह ही उप मुकमंत्री केशपरसाद मोड और ब्रजेश पाठक भी इस दोरान मौझूद रहे PM मोधी ने प्रतेश की मुखमंत्री योगी आदितनाद और उप मुखमंत्री केशप परसाद मौड़ और बिजेश पाठा को UP के मिशन 2024 का मंत्र दिया है CM योगी आदितनाद को जल्दी BJP संसदिय बोर्ट का सदस्द नियुक्त कर सकती है उतर प्रतेश में योगी के नेतत में BJP की परचन चीट और योगी की लोकुपीता के मदे नजर पाठी उने संसदिय बोर्ट में शामिल करने पर विचाल कर सकती है बोर्ट में शामिल होने के बाद योगी का BJP की राजनीती में कत भी पढ़ेगा बतादे 11 से दस्तिय संसदी बोर्ट में पूर्विवित मंत्री अरुण जेटली, पूर्विदेश मंत्री, सुष्मा स्वराज के निधन, वेंके नाइडू की उपराश्पती, नियुक्त होने और राजसभा में नेता, खावर, चंद, कहलोत की सेवा निवरत्ती के बाद स चार पत खाली है, सुत्रक मताबिक योगी के साथ असम के मुक्मंत्री हेमंद विश्व सर्मा को भी बोर्ट में शामिल किया जा सकता है कश्मीर संभाग के श्रीनगर में प्रदेश के पूर्व मुक्मंत्री और पीडीप अद्दक्ष मभूमा बुफ्ती को पुलिस ने हिरासत में लिया है पंजाब के मुक्मंत्री भग्वनमान मंगलवार दोपैर तीन बज़े एदिली के मुक्मंत्री अरविन के जिवाल से मुलाकात करेंगे सुत्रक मताबिक पंजाब में जल्री के जिवाल की पहली गारांटी 300 यूनिट मुफ बिजली का ऐलान हो सकता है पंजाब में 300 यूनिट फ्री करने के लिए मिशन बोर्ट पर पूरी तयारी चल रही है सुमवार को मानने पंजाब के वरिस अधिकारियों से मुलाकात की वही मंगलवार को भगवन मान राश्पती रामनात कोविंद और रुप राश्पती से भी मुलाकात करेंगे झाल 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 झाल